नमस्ते जी। कार्येषु दासी कर्णेषु मंत्री भोजेषु माता शयनेषु रंभा रूपेषु लक्ष्मी क्षमयेषु धात्री शतधर्मयुक्ता कुलधर्मपत्नी। दोस्तों, ये बेहद ही सुंदर संस्कृत श्लोक का अर्थ यूं है। कार्येषु दासी, जो दासी सा श्रम और लगन से काम करे। कर्णेषु मंत्री, जो एक मंत्री सा बुद्धिमान सलाह दे। भोजेषु माता, यानी जो माँ के समान स्वादिष्ट व पौष्टिक आहार बनाए। शयनेषु रंभा, शयन मतलब कि बेड, रंभा एक अप्सरा है। रूपेशु लक्ष्मी, जिसका रूप माँ लक्ष्मी सा सुंदर हो। क्षमयेषु धात्री, जिसमें धरती माँ के जैसे क्षमा गुण हो। शतधर्म युक्त कुल धर्म पत्नी, ऐसे सौ गुणों वाली होती है धर्म पत्नी। आप समझे, जब पत्नी में इतने गुण हो तो उसके योग्य पति में कितने गुण होंगे या होने चाहिए। दोस्तों, शास्त्रों में स्त्री को महालक्ष्मी का रूप माना जाता है, तो महालक्ष्मी भी एवं किसी को नहीं मिल जाती। पति को भी महाविष्णु सा महान होना चाहिए। महाविष्णु जी ने माँ लक्ष्मी को अपने दिल में बसाए रखा, तो ब्रह्मा जी ने माँ सरस्वती को अपने जीभ के नोक पर, और महादेव ने तो साक्षात माँ गौरी को अपना अर्धांगिनी बना लिया। ऐसी महान संस्कृति है हमारी। पति परमेश्वर तो उस परमेश्वर की अर्धांगिनी है पत्नी। सिर्फ तन मन और आत्मा से ही नहीं, भाग्य से भी एक दूसरे से जुड़ जाते हैं पति पत्नी। इसलिए कहा जाता है कि पत्नी जो पूजा पाठ करे उसका भाग उसके पति को भी मिलता है, और वैसे वर्षा यानी इसके विपरीत भी जब पति पूजा पाठ करे तो उसका समभाग उसके पत्नी को भी मिलता है। इस वीडियो में जानेंगे कि पत्नी क्या करे जिससे उसके पति का भाग्योदय हो। यदि पत्नी कुछ ऐसी बातों का पालन करे तो दोनों का भाग्य चमक सकता है। नंबर वन उपाय है vaibhav lakshmi vrat. vaibhav lakshmi vrat विधि व कथा दोनों ही मेरे चैनल में आप पा सकते हैं। यदि आपने उस वीडियो को देखा है तो आप इस बात से परिचित हैं। इस व्रत का असर फर्स्ट ऑफ ऑल सीधे असर पड़ता है आपके पति के ऊपर। यह व्रत आपको आर्थिक तंगी से निकालेगा, कर्ज मुक्ति कराएगा, नौकरी दिलाएगा, व्यापार चलाएगा, बहुत पैसा देगा, तरक्की देगा। बहुत ज़्यादा असरदायक व्रत होता है ये, बहुत लाभदायी होता है। दोस्तों, सावन का महीना आ रहा है। saawan somwar vrat के बारे में तो सभी परिचित है। महादेव की कृपा से आपका वैवाहिक जीवन हर तरफ से खुशहाली से भरेगा। एक और व्रत दोस्तों जो कि बहुत लोगों को पता नहीं है, वो है सावन का शुक्रवार व्रत। वैसे तो शुक्रवार व्रत माँ संतोषी को अर्पित है। saawan shukravaar vrat में वरलक्ष्मी माँ की पूजा की जाती है। वरलक्ष्मी, जैसे कि आप नाम से ही समझ सकते हैं, सभी प्रकार के वर प्रदान करती है। दूसरे उपाय में आप एक हरा पानी वाला नारियल लें, उस पर हल्दी और कुमकुम से स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं। रोज पूजा के दौरान आप इस नारियल को अपने हाथों में लेकर अपने पति का नाम 108 बार स्मरण करें, मन में ही स्मरण करें। इस हरे वाले नारियल का उपाय आप सप्ताह के किसी भी प्रत्येक वार, यानी जिस वार को आप सबसे ज़्यादा मानती हैं, उस वार से शुरू कर सकती हैं। जब भी नारियल हाथ में लेकर आप स्मरण करते हैं तो पति के लिए कामना करते रहें और ये प्रयोग आप तब तक करें जब तक आपकी मनोकामना पूर्ण ना हो जाए। एक सप्ताह बाद नया नारियल रखें तथा पुराना उठा लें और पुराने को तोड़कर खुद खाएं, पति को खिलाएं तथा बाकी दूसरों में बांट दें। इससे पॉजिटिव वाइब्रेशन जो है हज़ार गुना होकर आपके शरीर में प्रवेश करती है तथा आपके पति को परमात्मा का विशेष आशीष मिलता है। एक और उपाय, दो बड़ी इलायची, चार लौंग और पांच सुपारी ले लें। इन सबको अपनी मुट्ठी में बंद करें। प्रतिदिन 108 बार नाम स्मरण करें अपने पति का तथा पति के लिए कामना करें। 40 दिन तक यह प्रयोग करना चाहिए। उसके बाद यह सामान एक लाल कपड़े में पोटली बांध लीजिए, फिर पति को दे दीजिए। वे अपने लॉकर में रख सकते हैं या उनके कार्यस्थल में रख सकते हैं। इससे उनका कार्य बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। यदि आपके पति को कारोबार में नुकसान हो रहा है व नौकरी में कुछ समस्याएं आ रही हैं तो पत्नी को नीम का उपाय करना चाहिए। इसके तहत पत्नी को तीन नीम के पत्ते अपने हाथ में लेकर अपने कुल देवता का नाम 108 बार जपना चाहिए। अब इन पत्तियों को देवी के चरणों से छुआकर अपने पति के जेब में रख देना चाहिए। एक और उपाय, रोज सुबह महिलाएं स्नान करके तुलसी के पेड़ को पानी दें, तुलसी के पेड़ के सामने खड़े होकर प्रार्थना करें और अपने पति की परेशानियों को बोलें। दोस्तों, तुलसी को माँ के समान दर्जा दिया है। एक माँ की भांति वे हम पर आने वाले संकटों को पहले से ही अपने में समा लेती है। ऐसा ही एक और पेड़ है अशोक का पेड़। सीता मैया अशोक वन में अशोक के पेड़ों को अपना शोक जताती थी। ऐसी मान्यता है कि अशोक के पेड़ भी हम पर आने वाले संकट खुद में समा लेते हैं, इसलिए हो सके तो रोज़ अशोक के पेड़ के पास बैठें। जो महिलाएं संध्या दीप जलाती हैं, यानी कि शाम के समय भी पूजा करती हैं, वे एक तांबे के लोटे में हल्दी का पानी भर कर रखें। इसे माँ लक्ष्मी के समक्ष रख ओम महालक्ष्मी नमः का 108 बार जाप करें। फिर रात भर इसे घर के ईशान कोण यानी कि नॉर्थ ईस्ट कोण में बिना ढके रखें। सुबह उठकर स्नान आदि करके इस जल को लेकर आपके मुख्य दरवाजे पर यानी कि आपके आंगन में इस पानी को छिड़कें। इससे घर में बहुत पॉजिटिव एनर्जी आती है।
और पति के साथ खुशहाल जीवन बिताने के लिए सुहागिन स्त्रियों को सुहाग का सामान भेंट करना चाहिए। यदि कोई विवाहित महिला आपके घर आती है तो उसे बिना कुछ खिलाए ना जाने दें। उसे सुहाग का सामान जितना छोटा भी क्यों ना हो, बिंदी की पैकेट ही क्यों ना हो, ब्लाउज पीस ही सही, कुछ ना कुछ अवश्य देना चाहिए। कुछ संभव ना हो तो पानी या शरबत ही ज़रूर पिलाएं। फाइनल में एक उपाय शेयर करूंगी। जब आप भगवान के समक्ष एक ज्योत प्रज्वलित करते हैं, उस ज्योत की लौ की तरफ देखते हुए 108 बार अपने परमात्मा यानी अपने पति का नाम स्मरण करते रहें। पति की खुशहाली की कामना करें तथा प्रार्थना करें कि पति के समस्त संकट कट जाएं। इसे दीप आराधना कहते हैं। ऐसा करने से पति को विशेष शक्ति प्राप्त होती है।